सरकार और विभाग के लाख कोसिस के बाद भी बिहार सहित भारत वर्ष में लाखो बच्चे सिक्षा एवंबाल अधिकार से महरूम, नसे एवंबाल स्रम से जुरे अपने जीवन और बच्पन को खो रहे हैं। आईए आपको एक ऐसे ही कहानी से रूवरू कराते हैं। गुरू की अनोखी मुहें प्लिटफॉम पर सबार रहे भविस। आज आपको एक ऐसे गुरू की कहानी बताने जा रहे हैं। जिसे सुनकर आप भी गुरू की पहल को सलाम करें। बेगु सराय के एक सिक्षक डंपत थी जो नसा की गुलाम बने बच्चों को मुफ्त में सिक्षा देकर न सिर्फ उनका बच्पन बचा रहे हैं बलकि उनके भविस को सबारने का भीरा उठा लिए। बरौनी जंक्षन इस्तित प्लेटफॉर्म पर कहरा पड़ रहे हैं इन बच्चों की तस्वीर देखी। पिछले आठ साल से मैं प्लेटफॉर्म पर रहने वाले वैसे बच्चों को सिक्षा और नसामगुतिक आभियान चला रहा हूं जिनका अपना कोई सक्षम गर्जियन नहीं है। इन में स्याधिकांस ऐसे बच्चे हैं जिनके अपने माता पिता नहीं है। कुछ ऐसे बच्ये जो ट्रेणों में imposing चुट गए या कुछ ऐसे बच्ये आज़य से भाग तो आओं सारह एक उता नी हो वरोनी जक्षन क्ये सिर्फ इन चालिए बच्चों के लिए लगाती उनुक्ष की मैं चाहती Hum बरवनी बिहार एवं भारत बर्स में जितने भी अनाथ बेसाहारा बाल सर्विंग बच्चे हैं उन्हें सामाने बच्चों की तरह सिक्षा एवं बाल अधिकार मिले और वे हमारे समाज के मुखधारा से जूर सकें जो बच्चे कल तक पढ़ाई से कोसो दूर थे कोई बाल मजदूरी करता था तो कोई नसा की गिरफ्ट में लेकिन अब जिन्दगी पटली पर लोटने लगी है बच्चों को मुफ्ट में सिक्षा दे रहें ये सिक्षक दंपत्ती बेगु सराई के सुखहरा निवासी अजीद कुमार सबनम मदुकर हैं जो भिविन प्लेटफॉमों पर मुफलसी की जिन्दगी गुजार रहें अनात, बेसहरा और नसे के आदी बने बच्चों के बीच ग्यान का दीपक जला रहें इनकी कोशिस है कि गुमरा हो चुके बच्चपन को पट्री पर लोटाया जा सके और ये बच्चे भी बाकी बच्चों की तरह साक्षर और सिक्षित हो सके बरावनी जंक्सन पर रोज दरजनों ट्रेने गुजरती हैं और ये बच्चे उसी भीर में कभी पॉकेट मारों के आरोप में पिड़ जाते थी तो कभी चोरी में पकरे जाते थी लेकिन सिक्षक दमपत्ती की पहल से आप बच्चों पर ये तोहमत भी नहीं जरे जाते सिक्षक तो आप बहुत देखे होंगे लेकिन सिक्षक अजीत और उनकी पत्नी की पहल सबसे अनूठी है मानो इन्होंने अपना जीवन इन अनात और बेसाहरा बच्चों के नाम समर्पित कर लिया हूँ ये वो बच्चे हैं जिनकी जिन्दगी में कभी सिक्षा विमक्यान की रोसनी पहुंचने की उमीद नहीं थी लेकिन इस इक्षक धंपती इन मासूमों की आँखों में सुनहरे कल का सपना सजा रही हैं टाकि ऐसे बच्चों के गुम्रा हो रहे बच्चपन को बचाया जासा अजीत और सबनम मदुकर को देखकर आब उनके बेटे दिव्यान सुवी इस मुहीं से जुड़ गए हैं और बच्चों को योग के साथ अनगती वीदियों में भी ट्रेनिंग दे रहे हैं मैं पापा के इस अभियान में उनके साथ हूँ मैं प्लेटफॉर्म पर रहने वाले बच्चों को खेल कुद वए योगा में प्रसिक्चित करता हूँ अपनी ममी पापा के सेक्चिनिक अभियान से जुरे बच्चों को पेंटिंग सिखाता हूँ लोग बड़े होकर डॉक्टर या एंजिनियर बनने की चाह रखते हैं लेकिन मैं बड़ा होकर अपनी ममी पापा की तरह एक अच्छा सोसल वर्कर बनना चाहता हूँ यहां बच्चों को पढ़ाई के साथ गीत, संगीत, पहेली, मुक, अभिने, चित्र, तालियां और चुटकियों जैसे रोचक गतिविद्यों के माध्यम से भी भासा और गनीत की पढ़ाई करवाई जाती है पढ़ाई के साथ सिक्छक डंपती चंदा इकठा कर इन बच्चों के कपरे और भोजन का भी ख्याल रखते हैं सिक्छक अजीत की माने तो नहीं यह पेड़ना इसलिए मिली क्योंकि अजीत का बच्चपन अपने पिता के साथ बरौनी रेलवे स्टेशन पर चाय बेचते हुए गुजरा है अपने इरादे के मजबूत और धुन के पक्के अजीत सुरू से पढ़ली कर सिक्छक बनना चाहते हैं और असनातक की पढ़ाई पूरी कर वरस्त 2004 में मद्विद्याले रेलवे बरौनी में भासायम गनीज सिक्छक के रूप में निक्त हुए और अब बच्चों के लिए प्लेट फॉम पर भी पार्ट साला लगाते हैं सही कहा गया है कि गुरू अगर ठान ले तो समाज की विग्री तकदीर बदल सकती है और अजीत दमपती साइद इसी मोहिम में जुटे हैं ताकि सिक्छा से कोई भी बच्चा महरूम नहो एकेजा की खास रिपोर्ट